एथिकल हेकिंग फ्री में सीखने के लिए सब्सक्राइब किजिए हमारे यूटूब चैनल को और नए वीडियोज को सबसे पहले देखने के लिए क्लिक किजिए बैल आइकन पर हेलो फ्रेंड्स मैं एनिल आप सबीका बहुत बहुत स्वगत करता हूँ टेक्चिप यूटूब चैनल में जहां मिलती हैं आपको एथिकल हेकिंग और साइबर सेक्यूर्टी से जोड़ी कई मेत्पूर्ट जान का रहे हैं वो वी हिंदी में तो दोस्तो आज हम इस बीडियो में बात करेंगे ब्लुबॉर्ण एक्सप्रोइट के बारे में कि ये क्या है और हम इससे कैसे बच सकते हैं दोस्तो अभी हाली में आर्मिस लेव ने एक नई ब्लूटूथ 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 खोजी है जिसका नाम है कोई भी डिवाइस जो ब्लूटूथ इनेवल है और उसमें ये वनिवर्टी है तो उसको हैक किया जा सकता है और उस डिवाइस से इसको आगे भी फैलाया जा सकता है दोस्तो इसमें खत्रे की बात यह है जैसे की आपने मेरे वीडियो देखे होंगे कि ज़्यादा तर सिस् hack किया जा सकता है और दूस्तों इसमें Bluetooth pairing की भी जरूरत नहीं है यदि आपके Bluetooth डिवाइस में ये Brunelverti है और Bluetooth आपका on है तो इसको बड़ी आसानी से hack किया जा सकता है बिना कोई link और कोई file download किये बिना और दूस्तों इस attack में victim को पता ही नहीं चलता कि उसके phone या Bluetooth device के साथ क्या हो रहा है मान लीजिए किसी hacker ने आपका smartphone bluebron attack के द्वारा takeover कर लिया है तो वो आपके phone का सारा data निकाल सकता है वो अपने system पर transfer कर सकता है या कोई virus और malware आपके system या आपके device में भेज सकता है Bluetooth के जड़ी आपके बाते सुन सकता है आपके laptop, desktop या phone में ransomware भी डाला जा सकता है आपकी device से किसी अन्य device को hack किया जा सकता है man in the middle attack, phishing attack, ransomware attack, जैसे कई तरह के attack इस vulnerability के दोरा किये जा सकते है तो hacker उस device का Bluetooth Mac address से उस vulnerability के दोरा system से connect हो जाता है और वो ये भी पता लगा लेता है कि device में कौन सा operating system रन हो रहा है billions of device में ये vulnerability मौजूद है दोस्तों एक true hacking attack है और इस zero day vulnerability को खोजा है Armist Lab ने और उन्होंने एक application भी जारी की है जिससे आप अपने device में इस vulnerability का पतार लगा सकते हैं दोस्तों इससे कोई भी device safe नहीं है चाहे आपका Linux हो, Windows हो, Android हो, Smart Watch हो, आपका Music System हो वो इसके द्वारा hack किये जा सकते हैं मैं आपको Armist Lab के कुछ demonstration के link नीचे दे रहा हूँ आप वहांजा कर देख सकते हैं कि ये attack किस तरह से काम करता है किस तरह से आपके device को hack किया जा सकता है और आपके device के साथ क्या-क्या किया जा सकता है यदि दोस्तों आप इस attack से बचना चाते हैं तो अपना Bluetooth वे बज़े on मत कीजिए जो application प्रोवाइड की गई है उससे एक वार अपने device को चेक कर लीजिए कि आपके system के अंदर ये vulnerability है या नहीं यदि बनुवर्टी है तो जब तक आप उस device का security page अपडेट नहीं कर लेते Bluetooth को जड़ा समल के ही यूज कीजिए आपको इस application की link नीचे description में मिल जाएगी और दोस्तो आप इस attack के बारे माधिक जानकारी जानना चाहते है उसकी link नीचे description में दी हुई है तो जल्दी मैं अपने चैनल पर इसका एक detail वीडियो लेके आऊँगा जिसमें आप इस attack के बारे में पूरी तरह से जान सकेंगे तो दोस्तो उमीद करता हूँ आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा दोस्तो इस वीडियो को share जरूर कीजेगा अपने friends अपने families में जिससे कि उनको इस hacking attack के बारे में पता चल सके और वो अपने आपको safe रख सकें तो दोस्तो आज के लिए बस इतना ही जल्दी मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में देखते रहे ये attack chip धन्यवाद आपका दिन शुब हो